वन टू थ्री। नमस्कार, आप देख रहे हैं News18. आज हम मौजूद हैं विदिशा में और आज हम आपको मिलवाने वाले हैं पांच इंटरनेशनल खेलने वाले अतुल जाट से। तो सर आपका स्वागत है।
Thank you आपके चैनल का, और आपने हमारे क्लब के लिए इतना सोचा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है अतुल जाट और मैं पांच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व कर चुका हूँ। कई राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भाग लिया है और मध्यप्रदेश शासन द्वारा एकलव्य अवार्ड और विक्रम अवार्ड से सम्मानित हैं। और अपना वल्लभ भवन मंत्रालय में मेरे को जॉब मिली है गवर्नमेंट, जो कि मैं वहाँ अभी पदस्थ हूँ।
सर आपकी जर्नी कैसे रही? आपने विदिशा से इंटरनेशनल लेवल तक कैसे, मतलब क्या-क्या फेस किया और किन-किन परेशानियों का आपने सामना किया? और मतलब वैसे तो देखा जाता है कि विदिशा में बहुत से लोग हैं जो मतलब इतने लेवल तक जाते नहीं, तो ये गेम आपका चुनने का क्या रीज़न था?
एक्चुअली मैं थोड़ा बीमार रहता था, तो घर पे सभी लोगों ने बोला कि कुछ फिज़िकल एक्टिविटी कराएंगे तो ज़्यादा बेटर है। तो फिर स्टार्टिंग में बहुत छोटा था, फर्स्ट क्लास ही समझिए, तब मैं जाके ज्वाइन किया। फिर थोड़ा सा मेरे को गेम के बारे में मालूम पड़ा, जूडो से स्टार्ट किया था मैंने। फिर धीरे धीरे मैं taekwondo में इंट्रोड्यूस हुआ। फिर लगभग किसी को इतना नॉलेज नहीं था taekwondo का कि taekwondo में होता क्या है, कैसे खेलना है, क्योंकि हमारे विदिशा बहुत छोटा है, यहाँ पर इतने अच्छे कोचेस भी नहीं मिलते और यहाँ पे कोई कुछ नहीं करा पाता। फिर इसलिए धीरे धीरे इम्प्रूव किया, कई टूर्नामेंट्स में गए, स्टेट लेवल गए, नेशनल लेवल गए। जैसे 2001 में मेरा गोल्ड आया, तो फिर मैं उसके बाद साई में कैंप लगा था बैंकॉक का, उसमें गया तो वहाँ पर मास्टर किम थे, उन्होंने ट्रेनिंग कराई। फिर वो ट्रेनिंग जब लेके आया, वो बारीकियाँ सीख के आया taekwondo की, फिर उस पर अपना काम किया। फिर काम करके जैसे ही मैं उसके ऊपर और आगे बढ़ने लगा तो मेरा 2004 में एकलव्य अवार्ड मिला मेरे को। तो कजाकिस्तान मेरा पहला इंटरनेशनल था जिसमें इंडिया को मैं रिप्रेजेंट किया था। फिर उसके बाद मैं धीरे थोड़ा सा आगे बढ़ा तो फिर एक लेवल पे अटक गया था। सीनियर में मेरे मेडल्स नहीं आ रहे थे, परफॉर्मेंस अटक गया था। तो मैं यहाँ से निकल के बेंगलोर साई गया। बेंगलोर साई में मेरे एक गुरु थे गौतम, गौतम सर, गौतम विरदी। तो वो काफ़ी मतलब इंडिया में बहुत अच्छे गुरुओं में एक नाम है उनका, और एन आई एस भी वही कराते हैं। तो उन्होंने मेरे को बहुत कुछ मेरे में चेंज किया, वेट चेंज किया कि इस वेट में तुम्हारा परफॉर्मेंस नहीं आएगा, आगे जाओ। तो ऐसे बारीकियों से उनने चेंज किया। फिर उसके बाद मैं ईरान गया, ईरान से एक महीने ओलंपिक के लिए उन्होंने मेरा कैंप लगाया। फिर कैंप के बाद वहाँ से मैं रिटर्न आया, मेरी नी इंजरी हो गई। तो फिर भी मैं फेस किया कि जब तक नी उसका ट्रीटमेंट नहीं कराएँगे तो वो खेल नहीं सकते, लेकिन मैंने कोशिश करा कि नेचुरल जो है उसी में खेलना है। फिर मैं कंटिन्यू खेलता रहा खेलता रहा। फिर 2011 में लगभग मेरा गोल्ड मेडल उधर आया नेपाल में, काठमांडू में। तो वहाँ पे माउंट एवरेस्ट करके है जो काफ़ी अच्छा टूर्नामेंट है, उसमें मेरा इंडिया की तरफ से गोल्ड आया। फिर उसके बाद 2014 में कॉमनवेल्थ का सिलेक्शन हुआ। 2011 में भी कॉमनवेल्थ खेला था, उसमें मैं क्वार्टर फाइनल हार गया था। फिर 2014 में मेरा फिर कॉमनवेल्थ में सिलेक्शन हुआ, पर उसमें पैसे मांग रहे थे तो मैंने मना कर दिया कि मैं नहीं दे सकता और फिर मैं नहीं खेला। फिर उसके बाद 2014 में फिर मेरी मदर को थोड़ा कैंसर हो गया और उनसे मेरा बहुत दिली अटैचमेंट था, तो फिर मैंने सोचा कि अब थोड़ा माँ की सेवा करें, तो 2-3 साल किया, फिर वो एक्सपायर हो गई, तो फिर मेरा खेलने का मन ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद मैं थोड़ा खेला, फिर मेरे को अच्छा नहीं लगा, तो फिर मैं आया इसमें रेफरीशिप की फील्ड में और फिर मैंने क्लब खोला 2019 में। फिर मैंने सोचा जो हमारे मोहल्ले में गरीब बच्चे हैं जो गलत लाइन में चले जाते हैं, जिनको घर से सपोर्ट नहीं है या फिर आर्थिक स्थिति से कमज़ोर है, उन लोगों को मैं फ्री में सिखाऊं और उनको जितना हो सके सपोर्ट करूं। तो फिर मैंने ये क्लब खोला और इस क्लब में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ थी। अभी थोड़ा फेडरेशन की डिस्ट्रीब्यूट के कारण अभी बच्चे कम आ रहे हैं, लेकिन ठीक है, जो बच्चे आ रहे हैं मैं उन्हीं पे वर्क कर रहा हूँ। जैसे हमारे यहाँ विराट है, वो जूनियर सर्विसेज में सिलेक्ट हो गया, मोहित का भी सिलेक्शन हो गया, अभी हम उसका कॉल लेटर का वेट कर रहे हैं। और दो बच्चे हमारे अग्निवीर में जैसे सांची से सीखने आते थे, 3-4 बच्चे हमारे डेली अप डाउन करते थे, उनमें से भी दो बच्चे आर्मी में सिलेक्ट हो गए। तो हमने इस साल कम से कम 4 बच्चे सर्विसेज में सिलेक्ट किए, तो उनका भविष्य बना है। तो उनके पेरेंट्स को और उनके अड़ोस पड़ोस में सब यही बोलेंगे एक दिन कि वो क्लब ज़्यादा बेटर है, वहाँ पे जाने से हमारे बच्चों का भविष्य बन गया। तो अभी मेरा मोटिव यही है कि आगे चल के मैं बच्चों को और ट्रेनिंग कराऊँ और taekwondo जितना हो सके मैं taekwondo में उनका फ्यूचर बनाना मेरा मेन वो है और मेरा कोई उससे उद्देश्य नहीं है।
मतलब अभी तक जो आपने प्रॉब्लम फेस की है तो आप उन बच्चों को क्या बत, क्या वो देंगे सजेशन कि उन बच्चों को आप आप जैसी प्रॉब्लम मतलब सब सामना नहीं करना पड़े?
एक्चुअली क्या है, मैंने आर्थिक स्थिति से भी बहुत फेस किया, कोचेस की तरफ से ही फेस किया, क्योंकि कोचेस हमेशा सपोर्ट नहीं करते, सारे कोचेस कुछ खींचने में लगे रहते हैं, कुछ आगे बढ़ाते हैं। तो मैं कोचेस की तरफ से इतना सपोर्ट करना चाहता हूँ कि यदि उन्हें किसी भी आर्थिक हो या फिर ट्रेनिंग हो, टेक्निकल हो या बाहर से किसी की कोई सपोर्ट चाहिए या बाहर ट्रेनिंग चाहिए, तो मैं उस चीज़ में उन लोगों को कभी कमी नहीं आने दूँगा। तो मेरा मोटिव वही है जो मैंने फेस किया है कि इधर जा रहे हैं ट्रेनिंग करने, उधर जा रहे हैं, भाग रहे हैं, या फिर कहीं से पैसे नहीं हैं तो कोई सीनियर हमें दे रहा है, कोई कोचेस खींच रहा है, पुल कर रहा है, लेग पुल कर रहा है कि नहीं जाना है, ये वो, ये सब फेस नहीं करना पड़े। बच्चे जितने हैं मेरे पास उन्हें सिर्फ उनका मोटिव यही रहेगा, ट्रेनिंग करो और हमें इंटरनेशनल खेलना है। और वो रास्ता मेरे को पता है तो मैं उसी रास्ते पे ले जाऊंगा, क्योंकि मैंने किताबों में भी पढ़ा और जो मोटिवेट स्पीच है उनमें भी सुना है कि जो नॉलेज किताबों के सौ पढ़ने से नहीं आएगा, जो किताब सौ पढ़ चुका है उसके नॉलेज से ज़्यादा बेटर है। तो मैंने वो किताबें पढ़ ली हैं, ये समझिए। तो मैं taekwondo की वो किताबों का नॉलेज उन्हें एक बार में दे सकता हूँ। तो मैं वो पूरा ज्ञान उन्हें दूंगा ताकि वो जितना आगे बढ़ सके वो बढ़ सकें।
तो अभी आपका क्या तैयारी चल रही है आने वाले बच्चों को लेकर?
अभी हमारा मोटिव था वर्ल्ड चैम्पियनशिप और एशियन चैम्पियनशिप का सिलेक्शन था, तो विराट का सिल्वर लगा। ठीक है, कोई बात नहीं, वहाँ पैसा भी चल रहा है तो हमें नहीं भेजना, बच्चा नहीं है उस लायक, क्योंकि गोल्ड नहीं आया तो वो नहीं जा सकता। ठीक है, आगे जब भी टूर्नामेंट होगा तो हमारी प्रैक्टिस वही है कि जो भी टूर्नामेंट होगा और जो भी चीज़ होगी उसके लिए हम रेडी हैं। ये नहीं कि अभी टूर्नामेंट नहीं है तो घर पे जाके सो जाएं। बच्चे कंटिन्यू ट्रेनिंग कर रहे हैं और कोशिश यही रहेगी कोई भी टूर्नामेंट कभी भी हो, बच्चे हमारे रेडी रहें।
विदिशा के अलावा भी आप मतलब जैसे अभी तो एक एकेडमी, इसके अलावा आप कहाँ पर एकेडमी खोलेंगे?
पहले तो मेरा मोटिव यही है कि taekwondo में जो डिस्ट्रीब्यूट चल रहा है फेडरेशन का इसका, तो वो सब क्लियर हो जाए, क्योंकि भविष्य उनका उसी से बनेगा जब बच्चे आगे इंटरनेशनल लेवल पे खेलेंगे। यदि उनको स्टेट लेवल तक खिलाया और वापस ले आए फिर कोई मतलब नहीं है, या नेशनल ले गए, नेशनल का सर्टिफिकेट कहीं नहीं लग रहा, बच्चों को कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा, जॉब में नहीं लग रहा, तो कोई मतलब नहीं है। तो मेरा मोटिव वही है कि पहले वो सब ख़त्म हो, फिर जहाँ से वैलिड हो, जो इंटरनेशनल खिलाएगा हमारे लिए वो मेन है, चाहे कोई भी खिलाए, हमें किसी से कोई मतलब नहीं है, कोई फेडरेशन खिलाए, हमारा मतलब सिर्फ यही है कि हमारा बच्चा इंटरनेशनल खेलना चाहिए। तो taekwondo में जो बच्चे रेडी हो रहे हैं वो यदि अच्छा खेलते हैं तो मेरे हिसाब से ना ही किसी की आर्थिक सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, ना किसी फेडरेशन की, क्योंकि हमारी सरकार ने ऑलरेडी बहुत सी योजनाएं आदेश जारी करे हैं कि जिससे उन्हें बहुत पैसा मिलता है, आगे बढ़ने की तरक्की के लिए योजनाएं, ज़रूरत नहीं है किसी के सपोर्ट की, वो खुद ही अपने स्तर पर बढ़ सकते हैं।